Etc World, a desire to connect the world.
One VERB one कौन सा? प्रिंसिपल VERB. थोड़ा सा VERB पर पहले ध्यान दीजिए। पिछले क्लास में क्या बताए थे कि कोई भी वाक्य बिना VERB का नहीं हो सकता है। तो VERB को किसी वाक्य का सोल कहा गया है, सोल है वो, आत्मा है, ठीक है ना। तो हम लोग जो अभी तक प्रयोग करते आए हैं, कौन सा VERB इस्तेमाल किया है? ऑक्सिलरी वर्ब्स। ऑक्सिलरी VERB की कुल संख्या कितने इस्तेमाल होते हैं अभी? 24। जो दूसरा पार्ट है वे प्रिंसिपल वर्ब्स हैं, ठीक है ना। तो ये जो VERB वन का मतलब है प्रिंसिपल VERB, पढ़ना, उठना, खेलना, दौड़ना, टहलना, बोलना, उनके पांच रूप हैं। कौन कौन है? VERB one, VERB two, VERB three, VERB four और VERB फाइव। VERB वन में क्या देखते हैं? उसका मूल रूप जो है, मूल रूप उसका प्रेजेंट फॉर्म में ही रहता है, जैसे गो, फिर उसके बाद we to क्या रहता है? Past indefinite. We three क्या रहता है? Past participle. फिर चौथा क्या रहता है? प्रेजेंट पार्टिसिपल, VERB फोर। पांचवा क्या रहता है? सिंपल प्रेजेंट या प्रेजेंट इंडेफिनिट। तो यहां जो VERB वन है ये वो फर्स्ट फॉर्म है, गो है गो, रीड, राइट, वॉक इत्यादि। अगर ये VERB वन आ जाता है सब्जेक्ट के तुरंत बाद, तो यहां पर तो क्रिया आपके पास सहायक क्रिया है नहीं। यहां पर हमने क्या देखा, सहायक क्रिया को उठा के उधर रख देते थे, लेकिन यहां पर हम क्या करेंगे, इस, इसके बदले डू को उठा के रखेंगे। अगर मेन सेंटेंस पॉजिटिव है तो टैग क्या हो जाएगा? निगेटिव। तो निगेटिव करेंगे तो do not को शॉर्ट फॉर्म में क्या लिखेंगे? डोंट। और सब्जेक्ट क्या है, अब जो बनाएंगे उसके आधार पर है। अगर यहां पर do not पहले दिया हुआ है तो यहां पर डू कर देंगे, ठीक है ना, do plus subject. उसी तरह से अगर VERB फाइव है, जैसे reads, writes, speaks, plays, walks, ये सब क्या है? VERB फाइव है, तो वही सेम कंडीशन लगेगा। जहां पर do not लगाते हैं तो वहां डज not लग जाएगा। उसी तरह से अगर डज not पहले से है तो डज प्लस सब्जेक्ट आ जाएगा, ठीक है, ये सब्जेक्ट आ जाएगा, ये प्लस हम दिए हैं। इसी तरह से अब we to आ जाएगा, है ना, wrote, read, played, walked, spoke, ठीक है ना। तो उस कंडीशन में क्या करेंगे, डिड का प्रयोग करेंगे।
ठीक है ना? और निगेटिव के लिए डिडंट का प्रयोग करेंगे। क्लियर हो गया? अब देखते हैं example, I read a book, तो ये we one का प्रयोग किया गया है, यहां पर क्या करेंगे? Don't I. She speaks English, ये वाला है ना, क्या यूज करेंगे? Doesn't she. They do not study, तो यहां तो क्लियर लिखा हुआ ही है, तो डू आ जाएगा, do they, ठीक है। The boys went there, do यहां नॉट नहीं है तो इसलिए क्या लगाएंगे? Did not, यानी डिडंट, the boys का दे, क्या लिखेंगे? डिडंट दे, ठीक है। Teachers didn't talk about bad habits, यहां पर देखिए did not लगा हुआ है, did they. Clear है? तो हमको उम्मीद है कि आपको अब लगभग फॉर्म समझ में आ रहा होगा। अब देम आएगा तो दे का प्रयोग करेंगे, बोथ आएगा तो इसके लिए भी दे लगाएंगे, बोथ ऑफ देम आएगा दे का प्रयोग करेंगे, बोथ ऑफ अस आएगा तो वी का प्रयोग करेंगे, ठीक है ना। तो इस पर विशेष आपको ध्यान देना है। हम लोग कौन सा चैप्टर पढ़ रहे हैं? सेंटेंस, ठीक है ना। सेंटेंस क्यों पढ़ रहे हैं? कि बोलना, वाक्य बोलना जो है बिना वाक्य का तो बोल नहीं सकेंगे, तो बोलने के लिए वाक्य चाहिए, लिखने के लिए वाक्य चाहिए, निबंध के लिए वाक्य चाहिए, लेटर राइटिंग के लिए वाक्य चाहिए, तो वाक्य कंपलसरी है ना, ठीक है ना। फिर वाक्य हम कहां कहां सीखते हैं? ट्रांसलेशन में सीखते हैं, और वाक्य के नियम को भी जानना अनिवार्य है। तो हम लोग जो अभी तक पढ़े हैं संरचना की दृष्टि से, स्ट्रक्चर की दृष्टि से वाक्य के कितने भेद हैं? पांच भेद हैं। कौन कौन है? Assertive sentences, interrogative sentences, imperative sentences, optative sentences and exclamatory sentences. ये स्ट्रक्चर के आधार पर है, लेकिन उसका दूसरा विभेद भी है, ठीक है ना। दूसरा क्या है कि दूसरा है पैटर्न की दृष्टि से। पैटर्न की दृष्टि से वाक्य के तीन भेद हैं, simple sentences, compound sentences, complex sentences, ठीक है ना। जब आप लोग इंटरमीडिएट स्तर पर जाएंगे तो इसको विशेष रूप से पढ़ना पड़ेगा, लेकिन अब आपको मैट्रिक स्टैंडर्ड में ही पैटर्न को भी पढ़ना पड़ेगा कि सिंपल SENTENCES क्या है, कंपाउंड क्या है या क्या होते हैं और कॉम्प्लेक्स क्या है, ठीक है ना। तो इसको पढ़ने के लिए आपको क्लाउज की जानकारी आनी चाहिए। हम लोग तो अभी जितना भी यूज कर रहे हैं सिंपल SENTENCES इस्तेमाल कर रहे हैं। जब हम जोड़ने सीखेंगे, छोटे छोटे वाक्य को मिलाने सीखेंगे तो कंपाउंड में होगा, और बड़े से बड़े वाक्य को इस्तेमाल करेंगे तो कॉम्प्लेक्स में होगा।
ठीक है ना? तो SENTENCES विभाजन के कितने भेद हैं? दो भेद हैं, एक स्ट्रक्चर के आधार पर, एक पैटर्न के आधार पर। स्ट्रक्चर के आधार पर SENTENCES कितने भेद? पांच भेद। और पैटर्न के आधार पर SENTENCES कितने भेद? तीन भेद हैं। बहुत सुंदर, ठीक है ना? तो आज हम लोग question tags के एक छोटे से रूल को देखें, अब इसके एडवांस रूल्स को हम लोग देखेंगे, ठीक है ना? तो चलिए आगे, हम लोग कुछ ऐसे चीज पढ़ रहे हैं जो पहले क्लास में भी पढ़ चुके हैं, ठीक है? तो उसी चीज का आज रिवीजन करेंगे और हो सकता है कुछ नया चीज भी मिले तो नया चीज भी हम देखेंगे, ठीक है ना? तो सबसे पहले आप पीछे वाले सारे क्लासेस को एक बार दिमाग में लाइए कि आपने पढ़ा क्या क्या था। हमारा चैप्टर है सेंटेंस, ठीक है? तो सेंटेंस में हमने क्या क्या सीखा? सेंटेंस में हमने क्या सीखा? सेंटेंस की परिभाषा सीखा। सेंटेंस के भेद को हम बांटेंगे कैसे? सेंटेंस के भेद को हम दो तरीके से बांटते हैं, एक बनावट की दृष्टि से और दूसरा पैटर्न की दृष्टि से। बनावट की दृष्टि से SENTENCES के कितने भेद हैं? पांच भेद हैं। कौन कौन है? एक एक करके इसको बोलिए। हम बोलते हैं assertive sentences, interrogative sentences, imperative sentences, optative sentences और एक्सक्लामेटरी SENTENCES. और रचना की दृष्टि से SENTENCES के कितने भेद हैं? तीन। कौन कौन? सिंपल SENTENCES, कंपाउंड SENTENCES और कॉम्प्लेक्स SENTENCES, जिसमें हम लोग अभी तक कितने SENTENCES को पढ़े हैं? असर्टिव और इंटेरोगेटिव। और इंटेरोगेटिव में ये question tags जो है चौथा भाग है। हम लोग फिर ट्रांसफॉर्मेशन में भी सीखेंगे। ट्रांसफॉर्मेशन एक रूपांतरण का पार्ट है जो नाइन्थ क्लास से लेकर अपर क्लासेस तक इसकी जरूरत होती है, उसे एट क्लास में भी चलता है। ट्रांसफॉर्मेशन में क्या होता है कि वाक्य को बदलते हैं लेकिन उसके भाव को नहीं बदलते हैं, ठीक है ना? अगर किसी वाक्य को लेते हैं I am not, हम बोलते हैं I am happy, बोलेंगे इसका निगेटिव बनाइए, तो I am not happy नहीं लगाना, मैं प्रसन्न हूं, I am happy, उसको बोलेंगे ट्रांसफॉर्मेशन के आधार पर इसका निगेटिव बदलिए या निगेटिव में बनाइए। तो आप वहां पर I am not happy नहीं बनाएंगे, निगेटिव बनाएंगे लेकिन भाव नहीं बदलना चाहिए। तो क्या करना पड़ेगा? I am not unhappy. बात है क्या हुआ? मतलब सेंटेंस हम बदल दिए लेकिन मीनिंग को नहीं बदले। यही पार्ट है ट्रांसफॉर्मेशन का। तो ट्रांसफॉर्मेशन के पार्ट में भी हम बहुत चीज सीखेंगे। क्या क्या सीखेंगे? सबसे पहले वाक्य को चेंज करना सीखेंगे, assertive to negative, negative to assertive, ठीक है ना? और डिग्री सीखेंगे, वॉइस सीखेंगे, नरेशन सीखेंगे, ठीक है ना? तो वहां पर क्या होता है कि वाक्य बदल जाता है लेकिन अर्थ नहीं बदलते हैं। तो अभी तो हम उसकी चर्चा नहीं करेंगे, अभी हमको किसकी चर्चा करनी है? question tags की चर्चा करनी है। तो question tags में आपके सामने कुछ एग्जाम्पल्स है, आपने सही बनाया या नहीं बनाया, सबसे पहले उसको देखेंगे। ये सभी क्लासेस के लिए अनिवार्य है, ठीक है। आपका तन्मयता जो है, जो आप लोग ऑनलाइन भेजते भी हैं बना बना करके, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सारे बच्चे को आशीर्वाद है, ठीक है। और ध्यान रखिए, जो भी इंस्ट्रक्शंस दिया जा रहा है उसका आप अक्षरशः पालन कीजिए। आप टास्क बना रहे हैं, क्लास में उसका डिस्कशन भी कीजिए, ठीक है, और विधिवत लीजिए। आप अगर क्रम को तोड़ दीजिएगा तो आपको क्षति होगी, ठीक है ना। पढ़ाई में क्रम कभी टूटना नहीं चाहिए। आप नियमित रूप से स्वाध्याय कीजिए। जो नहीं आ पाते हैं आप ऑनलाइन हमको दीजिए और उनके बारे में हम आपको बना के देंगे, ठीक है ना। लेकिन अगर रेगुलर पढ़ लेते हैं तो आपका कुछ नहीं बिगड़ता है। और ध्यान रखना है कि जो घर पर रह जाते हैं, आपका जो डी डी वन, ये D D Bihar, sorry, D D Bihar से जो नौ बजे से क्लास चलती है एक बजे तक, उसको कभी मिस नहीं कीजिए, कभी मिस नहीं कीजिए। आप घर पर आ जाइए, वहां से आप देखिए, ठीक है ना। एट क्लास से लेकर आपका टेंथ क्लास और सभी कक्षाओं का वहां क्लास होता है, आप वहां से देखिए। आप उस चीज को देखना चाहते हैं तो अपने पास स्मार्ट क्लासेस है, वहां पर देख सकते हैं। और हम आपको यहाँ पर विधिवत रेगुलर क्लास दे ही रहे हैं। यहाँ पर आप जो भी ग्रामेटिकल समस्या हो, किताब की समस्या हो, किताब भी हम आपको पढ़ा ही रहे हैं, उसको देखिए। तो आज हम उसको अभी पहले नहीं ध्यान में लाएंगे, हम लोग जो अभी करंट टॉपिक पढ़ना है उसको हम यहाँ पर देखेंगे। तो देखते हैं आगे question tags का क्या एग्जाम्पल है और उसको कैसे बनाएंगे। तीसरा दिन आप लोग पढ़ रहे हैं, ठीक है। अपना भी स्वाध्याय कीजिए, जो भी चैप्टर आपको मिलता है उस चैप्टर को कोशिश कीजिए कि ट्रांसलेशन के बुक से, ग्रामर के बुक से अपने से भी पढ़िए, ठीक है ना। ये जरूरी नहीं है कि हम शिक्षक हैं तो हम सब कुछ सही लिखेंगे, कहीं स्पेलिंग मिस्टेक हो गया, कहीं रूल्स मिस्टेक हो गया, ऐसा हो सकता है, ठीक है ना। इंसान जो है कभी भी परफेक्ट नहीं हो सकता, ठीक है ना। ये ध्यान में रखना है। आंख बंद करके आपको किसी पर विश्वास नहीं करना है। आपको विश्वास करना है किसके ऊपर? सबसे पहले अपने आप के ऊपर। आपको पता है कि मेरे क्लास में question tags चल रहा है, कुछ अपने से भी थोड़ा सा पढ़ लेंगे, और कुछ ऐसा होगा कि हम छोड़ दिए, ऐसा भी होगा। आप उसको यहां पर चर्चा में लाइए कि सर आपने ये दो रूल्स को छोड़ दिए, ठीक है ना। तो इससे पता हमको चल जाएगा कि आपने किताब में पढ़ा है, और किताब में पढ़ा है तो ऑटोमेटिक है, जब आप अपने से भी पढ़िएगा तो आपको कौन रोक सकता है, ठीक है ना। तो कविता आपको पता है ना, वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो। बोलिए, किसी को कविता याद है ये?
है ना। अभी आप जिस अवस्था में हैं, आप एक साधुत्व जी-, जीवन जीते हैं, आप पवित्र जीवन जीते हैं। और पवित्रता कैसे होगी? आपकी शुद्धता जो है और निखरनी चाहिए, ठीक है ना। तो हम लोग यहां से चलते हैं, देखते हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं कि हमने देखा कि अगर मैन पार्ट क्या हो, पॉजिटिव हो, तो टैग क्या हो जाएगा, निगेटिव हो जाएगा। और ये ऑक्सिलरी VERB यहां पुट होता है, यहां पर पॉजिटिव है तो निगेटिव हो जाएगा। तो इजंट ही दिया है सब, ठीक है। वी आर इंडियंस, तो आर, आर यहां लाएंगे, इसका निगेटिव के साथ शॉर्ट फॉर्म पुट होगा, तो aren't we. They were good friends, weren't they. Ram is my friend, isn't, isn't he, ठीक है। आगे देखिए, she is not an ideal girl, क्या हो जाएगा? अब देखिए नॉट लगा हुआ तो नॉट हट गया, इज सी। उसी तरह से my father is not an engineer, not लगा हुआ है तो नॉट हट, हट जाएगा, इज ही, ठीक है। ध्यान रखिएगा कि ऐसा नहीं कि my father वहां दे दीजिएगा। आई रीड अ बुक, यह है VERB वन वाला सिस्टम बताए थे, तो जिसमें VERB नहीं हो तो समझ लीजिएगा कि डू, डिड, डज इत्यादि वाला फॉर्म है, ठीक है ना। VERB वन दिया हुआ है तो डू लगाएंगे, VERB फाइव दिया हुआ है तो डज लगाएंगे, और भी टू लगा रहेगा तो डिड, डिड का प्रयोग करेंगे। देखिए तो क्या हो जाएगा, don't I, she writes a letter, देखिए VERB फाइव है, doesn't she, they do not call you, do they, students did not make a noise, did they, ठीक है। अब देखिए हिंट्स, अब यहां से रूल्स आपका बदला, यहां कह रहा है if there are following subjects in the main part of sentences like someone, somebody, everybody, nobody, anyone, anybody, the subject of question tags will be they. यदि आपके मुख्य वाक्य, क्वेश्चन टैग में एक मुख्य वाक्य होता है, मुख्य पार्ट होता है, अगर उस पार्ट में सब्जेक्ट रूप में क्या हो, समवन हो, समबडी हो, एवरीबडी हो, नोबडी हो, एनीवन हो, एनीबडी हो, तो आपका टैग्स का सब्जेक्ट क्या बनेगा, दे बनेगा। उम्मीद है कि यह समझ, समझ रही है। यहां पर देखिए एग्जांपल दिया हुआ, समवन इज कॉलिंग यू, तो क्या कर दिए, ये, ये पॉजिटिव है तो ये निगेटिव होगा, तो ये वही रहेगा, मतलब VERB वही रहेगा जैसे उधर कर रहे थे। क्या हो गया, aren't they, nobody is coming here, are they. क्यों कि नोबडी बताए थे कि निगेटिव वर्ड हो या निगेटिव सब्जेक्ट हो, वो निगेटिव हो गया, आपको टैग तब पॉजिटिव यूज करना है।
क्लियर है? फिर यहाँ पर सेम उसी तरह से एक फॉर्म और लिखा हुआ है। If there are following subjects in the main part of sentences like everything, something, nothing, any, कुछ भी थिंग वाला कुछ भी लगा रहेगा, ठीक है? तो subject of question tags will be it का प्रयोग करेंगे। जैसे something is required to develop this, तो क्या लगेंगे? Isn't it, nothing is impossible. यहां देखिए is it, nothing है लगा हुआ, ठीक है ना। तो हमको उम्मीद है कि आज वाला टॉपिक आपको समझ में आ गया होगा। वैसे अभी एक या दो क्लास और लग सकते हैं एडवांस फॉर्म को जानने के लिए, लेकिन अब जो फॉर्म है आपको SENTENCES के विशेष पार्ट को पहले जानना है, फिर हम question tags पर आएंगे। क्योंकि हम लोग इंट्रोगेटिव पार्ट्स देख रहे हैं, तो इंट्रोगेटिव में जैसे इंपेरेटिव SENTENCES आएगा तो उसका भी क्वेश्चन टैग बनता है, ठीक है ना। तो इंपेरेटिव SENTENCES पहले जानेंगे तब ना उसको क्वेश्चन टैग कंप्लीट करेंगे, तो हम लोग उसको पहले देखेंगे तब question tags पर आएंगे। क्लियर है? तो यहां तक किसी को सवाल करना है? हम लोग जो क्लास जो पढ़ रहे हैं, चैप्टर का नाम पता है? हम लोग पढ़ रहे हैं SENTENCES. तो SENTENCES में पिछले क्लास में question tags पढ़े थे। तो question tags में हम लोग जो भी नॉर्मल SENTENCES था उसका पढ़ लिए थे, और वहां पर क्या बात आई थी? इंपेरेटिव SENTENCES का question tags बनाएंगे कैसे। तो हमने आपको बताया था कि इंपेरेटिव SENTENCES को समझेंगे पहले, उसके बाद ना हम उसका क्वेश्चन टैग बना सकते हैं। मतलब उस टर्म में जो शब्द आ रहा है, जो भी शब्द आ रहा है, पहले क्या करेंगे, उस टर्म को समझेंगे, ठीक है ना। और जब तक टर्म नहीं आएगा तो फिर तो दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि आप लोग नाइन्थ में पढ़ते हैं, बहुत दिन से लॉकडाउन है, ट्यूशन व्यवस्था आपका वैसा नहीं है जहां पर ट्यूशन पढ़ते भी है, तो आपको कितने देर का क्लास मिलता है, चालीस से पैंतालीस मिनट या एक घंटे का, ठीक है ना। और आप लोग यहाँ पर अपने इच्छा अनुसार समय को बांटते हुए पढ़ाई कर रहे हैं। तो हमको उम्मीद है कि आप इस तथ्य को भली भांति समझेंगे और टास्क में किसी तरह का कोताही नहीं होनी चाहिए कि टास्क नहीं बनाए, ठीक है ना। जब तक आप हमको कोऑपरेट नहीं कीजिएगा तो हम आपको कोऑपरेट नहीं कर सकते, ठीक है। तो सभी जितने भी बच्चे हैं आप लोग रेगुलर हैं, सबसे बड़ी बात यह है, ठीक है। तो हमको सबसे पहले आपको क्या बताना है, इंपेरेटिव SENTENCES क्या है। तो इंपेरेटिव SENTENCES को देखते हैं सबसे पहले। इंपेरेटिव SENTENCES, ठीक है। इंपेरेटिव SENTENCES में इसको तोड़ते हैं सबसे पहले। हम लोग तोड़ने सीखेंगे। हिंदी समृद्ध भाषा क्यों है? हिंदी में जब कोई भी शब्द लेता है तो उसको तोड़ा जाता है। जब हम उसको तोड़ते हैं तो वहां से क्या निकलता है, मीनिंग निकल जाता है, ठीक है ना। हिंदी पर भी आप लोग ध्यान दीजिएगा। उसी तरह से अंग्रेजी में भी हम यहां पर तोड़ रहे हैं इंपेरेटिव SENTENCES. तो इसमें आई, भी जो है इसको हटाते हैं तो इंपरेट बना हुआ है यहाँ पर। इंपरेट का अर्थ होता है किसी को आज्ञा देना, किसी से अनुरोध करना, किसी को मना करना, किसी को सलाह देना। क्या हो गया इंपरेट का अर्थ? आज्ञा देना, अनुरोध करना या मना करना। तो इंपरेटिव SENTENCES का आप दे सकते हैं, इसको बोल सकते हैं आज्ञा सूचक वाक्य, अनुरोध सूचक वाक्य, निषेध सूचक वाक्य। अगर हम तीनों को मिश्रण करके बोलेंगे, है ना, कि तीनों को मिला के बोलेंगे तो इंपरेटिव सेंटेंस का अर्थ हो जाएगा आज्ञा, अनुरोध या निषेध सूचक वाक्य। अर्थ स्पष्ट हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर देखते हैं कि sentences which are used to show the sense of commands, request और prohibition are called the imperative sentences. क्या अर्थ हुआ कि वैसे वाक्य जिनसे आज्ञा का भाव का बोध हो या अनुरोध का भाव का बोध हो या निषेध के भाव का बोध हो, इसे हम आज्ञा, अनुरोध या निषेध सूचक वाक्य कहेंगे। अब यहाँ पर पहला सेंस क्या देखते हैं, SENTENCES ऑफ कमांड्स लिखा हुआ है या SENTENCES ऑफ ऑर्डर्स बोल सकते हैं, आदेश सूचक वाक्य, ठीक है ना। तो यहाँ पर हिंदी भी लिखा हुआ है। अब इसकी बनावट जब अनुवाद करेंगे तो क्या होगा, ध्यान रखिएगा कि हम लोग स्ट्रक्चरल फॉर्म के आधार पर अनुवाद सीख रहे हैं। स्ट्रक्चरल फॉर्म का क्या वैल्यू है कि जैसा स्ट्रक्चर लिखा हुआ है, आप लोग मैथ में पढ़ते होंगे A plus B whole square equal to A square plus B square plus two A B, पढ़ते हैं ना। और अगर वहाँ पर कोई अंक दिया हुआ है four plus five equal to whole square, तो उसको एक को ए मान लेंगे, फिर दूसरे को बी मान लेंगे, उसी पर बैठा देता है ना। उसी प्रकार समझ लीजिए कि आप मैथ ही पढ़ रहे हैं। यहाँ पर इंपरेटिव SENTENCES में हम आपको क्लियर बता रहे हैं कि पहले क्रिया का पहला रूप रखेंगे, ठीक है, और उसके बाद ही ऑब्जेक्ट आएगा, मतलब इसको छोड़ के जो भी आएगा इसके बाद आएगा, ठीक है। दूसरा कहता है कि क्रिया का पहला रूप भी इंपरेटिव SENTENCES ही है, मतलब वो वाक्य है न कि शब्द है। जैसे अभी तक हम लोग क्या सीखते आए हैं, है ना, पढ़ना का अंग्रेजी पूछा तुरंत बोल दिए रीड, खेलना प्ले, दौड़ना रन, ऐसे बोलते हैं, गलत है, है ना। अगर बोलते हैं कि रीड मतलब क्या हुआ तो उसका अंग्रेजी पढ़ना नहीं है, पढ़ो, और पढ़ो एक वाक्य है न कि एक शब्द है। क्लियर है, ठीक है ना। खेलो प्ले, आओ कम, बोलते हैं ना, जाओ गो। तो यहाँ पर आपको कुछ हम एग्जाम्पल दिया है, जैसे बोलो का अंग्रेजी स्पीक हो गया। अब यहाँ पर दूसरा वाक्य में एग्जाम्पल दिया है, एक शब्द बोलो, स्पीक अ वर्ड, सुनाओ टेल, एक कहानी सुनाओ टेल अ स्टोरी, ठीक है। पिलाओ का अंग्रेजी ऑफर, इसमें भी कंफ्यूजन हम लोग को होता है कि पिलाना का अंग्रेजी क्या होता है, सुनाना आप लोग क्या, क्या यूज कर रहे थे, हियर, लिसन बोले थे ना, जो गलत था। अब यहाँ पर देखिए एक कहानी सुनाओ, क्या यूज कर लिए? टेल अ स्टोरी पिलाओ, ऑफर एक गिलास पानी पिलाओ, offer a glass of water. ठीक है, उसी तरह से यहां पर देखिए, एक कप चाय पिलाओ, ऑफर ए कप ऑफ टी। अगर यहां पर रहता मुझे एक कप चाय पिलाओ तो offer me a cup of tea हो जाता। क्लियर है? एक गीत सुनाओ, है ना, सिंग अ सॉन्ग। यहां सुनाना का नहीं सिंग हो गया, क्योंकि इसके लिए पर्टिकुलर शब्द बना हुआ है। गीत गाना का अंग्रेजी, गीत सुनाना का नहीं सिंग ए सॉन्ग, ना कि वहां पर टेल लगाएंगे। लेकिन कहानी अगर बोलेंगे और कोई चीज सुनाने के सेंस बोलेंगे तब हमको वहां पर क्या लगाना पड़ेगा? टेल का प्रयोग करेंगे। घर जाओ, गो होम। अब यहां पर देखिए गो टू हाउस, ये दो शब्द आपके पास आता है। होम और हाउस में क्या अंतर है? होम का अर्थ आपका किसी भी चीज को आप घर मान सकते हैं, है ना। जैसा कि एग्जांपल हम आपको दिए, अगर हम एक फील्ड में सोए हुए हैं, आपको पूछा भाई साहब आप यहां सोए हुए हो, हाँ मेरे लिए यही घर है, यहीं पर हम रहते हैं, मतलब आप उस फील्ड को ही घर मान लिए, आकाश के नीचे रहते हैं उसको घर मान लिए। होम मतलब ये जरूरी नहीं कि आपके घर में गेट, दरवाजा, सीलिंग, खिड़की वगैरह हो, लेकिन हाउस की बात करेंगे तो उसमें दरवाजा खिड़की की बात होगी या किसी न किसी बने हुए घर की बात होगी। फूस का भी है तो उसमें दरवाजा कहीं न कहीं रखे हैं, ठीक है ना, यानी बना हुआ, यानी किसी ऑब्जेक्ट के सहारे हम उसको घर को बनाए हैं तो वह हाउस हो गया, ठीक है। लेकिन होम किसी चीज को बोल सकते हैं। तो यहां पर जब होम का प्रयोग करेंगे तो अंतर क्या आता है कि गो और कम के बाद टू का प्रयोग करते हैं, कब? जब हाउस का प्रयोग करेंगे। इसका और हम थोड़ा सा बताना चाहेंगे कि गो और कम ऐसी मुख्य क्रिया है जिनके तुरंत बाद अगर प्लेस आ जाए, प्लेस सूचक शब्द आ जाए तो टू का प्रयोग निश्चित लगेगा। जैसे पटना जाना, गो टू पटना, पटना एक जगह है, ठीक है। अगर आप बोलते हैं भागलपुर जाना तो गो टू भागलपुर, स्कूल जाना गो टू स्कूल, अस्पताल जाना गो टू हॉस्पिटल। लेकिन गो और कम के बाद अगर तीन शब्द आता है जैसे देयर, हियर और होम, इसके पहले ये तीन शब्द अगर प्लेस सूचक भी है तो उसके पहले टू का प्रयोग नहीं करेंगे, जैसे कि यहां पर एग्जांपल में भी आपको दिखाया गया है, ठीक है। आगे देखते हैं, मेहनत करो, लेबर, ठीक है, लेबर पर्टिकुलर शब्द है क्रिया के रूप में मेहनत करने का, ठीक है। आगे देखिए, कठिन मेहनत करो, लेबर हार्ड, ठीक है। आगे देखते हैं, यहां आओ, कम हियर, वहां जाओ, गो देयर, इस किताब को टेबल पर रखो, ठीक है। कीप और पुट दोनों में कोई क्रिया रख सकते हैं। This book on the table, अपने घर को सजाओ, डेकोरेट योर हाउस, मेरी मदद करो, हेल्प मी, एक आदमी को बुलाओ, कॉल अ मैन, देश की सेवा करो, सर्व द कंट्री, बड़ों का आदर करो, रिस्पेक्ट द एल्डर्स, शिक्षकों का सम्मान करो, रिस्पेक्ट द टीचर्स। अब यहां पर कंफ्यूजन आप लोगों का था कि सर यहां डेकोरेट के साथ योर क्यों लग गया, यहां पर इसका कंफ्यूजन था कि जितने सारे वाक्य यहां पर इस्तेमाल किए सबके साथ you subject छिपा हुआ है, ठीक है ना। इंपेरेटिव SENTENCES में आदेश सूचक वाक्य के रूप में सब्जेक्ट उसका यू है, दूसरा कोई नहीं, है ना। कम मतलब हम सामने वाले को बोल रहे हैं तो सामने वाला मेरे लिए यू है, समझ रहे हैं ना। तो यहां पर हम एक फार्मूला इसका रखे हैं, अगर अपना अपने अपने का प्रयोग वाक्य में आता है तो कर्ता को देखेंगे क्या है। अगर आपके वाक्य का कर्ता आई है तो माई लगाएंगे, ठीक है। वी है तो आवर, यू है तो योर, देखिए यू था योर लिखे थे ना। उसी तरह से ही का हिज, सी का हर, इट का इट्स, नेम आएगा तो आवश्यकता अनुसार हिज या हर का प्रयोग करेंगे और बाकी दे के साथ देयर का प्रयोग करेंगे। अपना अपनी कंफ्यूजन कंप्लीट हुआ। अब इस तरह का दिक्कत नहीं होना चाहिए। तो SENTENCES में इंपेरेटिव SENTENCES के भाव को समझ में आया। अभी एक ही फॉर्म पर है, कौन सा? सिर्फ आदेश सूचक वाक्य ऊपर है। अभी अनुरोध सूचक वाक्य बाकी है, निषेध सूचक वाक्य बाकी है, ठीक है ना। और सेंटेंस हम क्यों पढ़ेंगे? सेंटेंस हमारी सबसे पहली प्राथमिकता है कि हम कुछ भी बोलेंगे तो वाक्य को ना एक्सप्रेस करेंगे, सिर्फ शब्द बोलेंगे तो क्या वैल्यू है। हम भी आपको समझा रहे हैं किसी न किसी वाक्य का सहारा ले रहे हैं, ठीक है ना। तो SENTENCES पार्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट हमारे लिए, ठीक है। तो उम्मीद है कि आपको इंपेरेटिव SENTENCES का SENTENCES ऑफ कमांड, तो इंपेरेटिव SENTENCES में हम लोग क्या सीखे थे? इंपेरेटिव SENTENCES के फॉर्म बताए थे। पहला फॉर्म था SENTENCES ऑफ कमांड्स, दूसरा फॉर्म था SENTENCES ऑफ रिक्वेस्ट, तीसरा फॉर्म था SENTENCES ऑफ प्रोहिबिशन, ठीक है। तो आगे आज के क्लास में हम देखेंगे SENTENCES ऑफ एक परमिशन भी है और SENTENCES ऑफ प्रपोजल भी है। ये भी इंपेरेटिव SENTENCES का विभाग है। तो इंपेरेटिव SENTENCES में क्या होता है, वाक्य किस प्रकार का होता है? इंपेरेटिव SENTENCES में वाक्य में आदेश होता है, अनुरोध होता है, आज्ञा होता है, मना करते हैं, ठीक है ना, अनुरोध करते हैं, प्रपोजल रखते हैं, सलाह देते हैं, ये सब चीज आपको याद रखना है, ठीक है ना। तो हम लोग जो बोर्ड पर पेपर किए हैं उसको पहले भी देख लेते हैं कि क्या-क्या एग्जाम्पल है, कैसे इसको समझेंगे। और अगर आप SENTENCES के भाव को नहीं समझ पाए, स्ट्रक्चर को नहीं समझ पाए, तो नरेशन, ठीक है ना, नरेशन आप भली भांति नहीं समझ सकते, क्लाउज नहीं समझ, समझ, समझ सकते हैं। हम लोग क्या करते हैं कि जैसा वाक्य रहता है उसी तरह से अनुवाद कर देते हैं, तो आपको लगता है कि वाक्य सही हो गया। जैसा कि आपके सामने रखा गया, सीता बोली कि आज मैं बीमार हूं, तो यहां पर क्लाउज है, दो क्लाउज है, एक प्रिंसिपल क्लाउज है, एक सब, सब ऑर्डिनेट क्लाउज है। तो प्रिंसिपल क्लाउज क्या होता है? किसी वाक्य का मुख्य उपवाक्य। और सब ऑर्डिनेट क्लाउज क्या हो, कौन सा हुआ?
प्रिंसिपल क्लाउज पर निर्भर रहने वाला, ठीक है ना? तो उसकी चर्चा नहीं कर रहे हैं, लेकिन अगर आप सारे SENTENCES के भाव को नहीं समझ पाएँगे तो वाक्य गलत हो जाएगा। आप क्या करेंगे? सीता बोली कि वह आज बीमार है, तो Sita spoke that she is ill today, यही बनाए, ठीक है ना? अब यहाँ पर हम क्या देखते हैं कि क्लाउज में हम लोग बहुत चीज को देखते हैं। प्रिंसिपल क्लाउज कहता है कि हम जिस टेंस में रहेंगे, जिस फॉर्म में रहेंगे, आप मेरे टेंस और फॉर्म को बदल नहीं सकते, आप शब्द बदल सकते हैं, लेकिन हमारे अगर हम पास्ट में रहेंगे तो आपको भी पास्ट में रहना। मतलब वहाँ जो आपने लगाया शी इज इल टुडे, तो प्रेजेंट में रह गया ना, तो प्रिंसिपल क्लाउज का बात रखा, रखा बात, और नहीं रखेगा तो आज हम एक असिस्टेंट टीचर यहाँ पर काम कर रहे हैं, तो हमको कौन चला रहा है? हमारे भी प्रिंसिपल हैं, वो भी कुछ आदेश हमको देंगे या दिए होंगे जिनका हम पालन कर रहे हैं। अगर उनका हम पालन नहीं करेंगे तो उनके बात से बाहर है, ठीक है ना? अगर उनसे बात से बाहर हो गए तो उनका पार्ट हम नहीं है, हम वहाँ पर दंड के अधिकारी हैं। उसी प्रकार वाक्य को समझना बहुत ही अनिवार्य है। अगर वाक्य नहीं समझ पाते हैं तो एक्सप्रेस कैसे करेंगे? सिर्फ शब्द याद करके कितना शब्द आप बोलिएगा और कितने शब्द बोल करके आप एक्सप्रेशन को किसी के सामने रख सकते हैं। आप 24 घंटा में हर तरह के एक्सप्रेशन को झेलते हैं, महसूस करते हैं, घटनाओं को झेलते हैं, ठीक है ना? तो उस एक्सप्रेशन को बताने के लिए आपको किसकी जरूरत पड़ रही है? वाक्य की जरूरत पड़ रही है। तो it means the part of sentences are very very important for us, ठीक है? तो आज हम लोग देखते हैं इंपेरेटिव SENTENCES में बी नंबर से और जो नया ऐड किया है उसका क्या फॉर्म है उसको देखते हैं, ठीक है? देख रहे हैं बी नंबर में क्या लिखा हुआ है? SENTENCES ऑफ रिक्वेस्ट, मतलब ऐसा वाक्य जिससे हम अनुरोध करेंगे, आदर का भाव प्रकट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए क्या लिखा, the sentences which are used to express the sense of request by using please और काइंडली। और ऐसे वाक्य में हम क्या लगाते हैं? प्लीज और काइंडली भी लगा के बात करते हैं। आर SENTENCES ऑफ रिक्वेस्ट, ठीक है ना? ऐसे वाक्य है ना जिनसे आदर का भाव का बोध हो, है ना, अनुरोध का भाव का बोध हो, ठीक है ना? और खास करके उसमें हम क्या लगाते हैं? प्लीज और काइंडली, कृपया या दयापूर्वक। ऐसे वाक्य क्या कहलाएँगे?
आदर सूचक वाक्य, ठीक है। अब यहाँ से इनके दो बनावट होते हैं। पहला, अगर प्लीज लगाते हैं तो इसमें भी VERB वन पहले आएगा, उसके बाद ऑब्जेक्ट आएगा। दूसरा काइंडली, काइंडली में भी VERB वन आपको रखना है काइंडली के बाद और ऑब्जेक्ट आएगा। ये दोनों बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप वॉइस बनाएँगे तो वहाँ पर भी आपको बनाना पड़ेगा, है ना। जैसे please give me a glass of water, अब उसको बोलेगा इसको वॉइस में बदलिए, तो उसका एक ही ट्रिक्स है, आराम से आप बना सकते हैं। प्लीज काइंडली को हटा दीजिए, यू आर रिक्वेस्टेड डाल दीजिए, और जो क्रिया है खाली जैसे है वैसे रख दीजिए, तो कितना आसानी से आप बना सकते हैं, ठीक है ना। और इसका जरूरत आपको नरेशन में भी पड़ेगा। नरेशन में भी आप अगर सीरियस नहीं है तो फिर वहाँ से आपको समझ में नहीं आएगा। तो SENTENCES समझना अनिवार्य है। कृपया मेरी मदद करें, प्लीज हेल्प मी, दयापूर्वक गरीबों की सहायता करें, काइंडली हेल्प द पुअर। ध्यान रखना है कि उस समय आप लोग पुअर्स बोल रहे थे, है ना। पुअर शब्द क्या है? विशेषण है, एडजेक्टिव है। जब हम किसी विशेषण को नाउन के तरह प्रयोग करते हैं तो उसमें सिर्फ द लगा दीजिए, वो ऑटोमेटिक बहुवचन में परिवर्तित हो जाती है। जैसे चाइल्ड का प्लूरल क्या होता है? चिल्ड्रन। तो क्या चिल्ड्रन में एस लगाइएगा? नहीं लगाएँगे। तो उसी प्रकार पुअर मतलब गरीब, द पुअर मतलब गरीब लोग, रिच मतलब अमीर, और द रिच मतलब अमीर लोग। तो ये स्वतः जो है बहुवचन है, इसके साथ एस का प्रयोग नहीं करेंगे, ठीक है। क्लियर हो गया। आगे देखते हैं SENTENCES ऑफ प्रोहिबिशन, ये सी नंबर है। प्रोहिबिशन मतलब क्या होता है? किसी को मना कर देते हैं, कोई चीज निषेध कर देता है, ये तुमको ऐसा नहीं करना है, यानी उसे मत लगा के इस्तेमाल करते हैं। The sentences which are used for showing the sense of prohibition are called the sentences of prohibition. वैसे यहाँ पर हमको दूसरा वर्ड इस्तेमाल करना था, एक ही, एक ही वाक्य में सेम वर्ड इस्तेमाल ठीक नहीं रहता, ठीक है। हम लोग देख लेंगे इसको, ठीक है। तो आगे देखते हैं इसमें पहचान क्या होगा, यानी इसको बनाएँगे कैसे, या तो डू नॉट रखेंगे या डोंट रखेंगे, और क्रिया का पहला रूप रहेगा, ऑब्जेक्ट रखेंगे, ठीक है। हल्ला मत करो, डोंट मेक ए नॉइज, वहाँ नहीं जाओ, डोंट गो देयर। अब इसी के फॉर्म पर उसमें डेफिनेशन में इसकी चर्चा नहीं किए थे, लेकिन ये भी इंपेरेटिव SENTENCES का ही भाग है। इसमें रहेगा क्रिया प्लस दे, पढ़ने दीजिए, या पढ़ने दें, या पढ़ने दो, बात एक ही चीज है, है ना। खेलने दीजिए, खेलने दें, खेलने दो। अगर इस तरह का भाव आ रहा है तो इसमें लेट का प्रयोग करेंगे। यहाँ पर दिया हुआ ऑब्जेक्टिव केस, ये ऑब्जेक्टिव केस एक ही है, ठीक है। तो ऑब्जेक्टिव केस में क्या क्या आ सकता है? Me, us, you, him, her और दैम। यहाँ पर अस गायब है, अस को हम हटा देते हैं अभी, ठीक है, क्योंकि अस, अस का सेंस अलग है, लेकिन अगर वहाँ भी उससे भी हम परमिशन का बोध कराएँगे तो अस भी लगेगा, लेकिन अस का प्रयोग स्पेशल भी होता है, इसका हम चर्चा आगे कर रहे हैं। और यहाँ पर देखिए लेट का प्रयोग अगर इस सेंस में करते हैं, अनुरोध के सेंस में, परमिशन के सेंस में, तो आपको जैसे मुझे पढ़ने दीजिए, मुझे पढ़ने दें, मुझे पढ़ने दो, एक ही वाक्य, ठीक है। लेट मी रीड, उसे अंदर आने दें, लेट हर या हिम कम इन। आप भी ऐसा हर और हिम करके नहीं लगाइएगा, जब भी लगाएँगे सेंस के आधार पर, है ना। स्त्रीलिंग के लिए इस्तेमाल करना है हर का प्रयोग, पुल्लिंग के लिए हिम का प्रयोग। और कम इन न कि कम कमिंग। आप लोग बहुत may I coming sir, this is wrong. May I come in, come in, वहाँ पर स्ट्रेस मारना, गैप देना, और गैप नहीं देंगे तो गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। फिर आगे देखते हैं, राधा को स्टेज पर नाचने दें, let Radha dance on the stage. अगर लेट के बाद अस लगा हुआ है तो प्रपोजल का बोध होगा, लेकिन हम परमिशन के सेंस में भी अस लगा सकते हैं, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पर प्रपोजल का ज्यादा प्रयोग किया जाता है और लेट्स का, लेट का यानी लेटस का शॉर्ट फॉर्म लेट्स होता है। जैसे अब देखिए यहाँ पर चलो सिनेमा देखें, let us visit the cinema या let us visit the movie. अब जितना भी हम लोग ऊपर से वाक्य पढ़े इंपरेटिव SENTENCES खास करके, उसको हम कनेक्टर के साथ भी व्यवहार करते हैं, ठीक है। जैसे कनेक्टर में हम एंड लगा सकते हैं, और लगा सकते हैं, अदरवाइज यहाँ पर एंड मतलब और, और मतलब अथवा या, या अदरवाइज अन्यथा नहीं तो, इल्स अन्यथा नहीं तो, ये अलग-अलग शब्द है, ठीक है। इसी तरह से रिलेटिव प्रोनाउंस का भी प्रयोग कर, किया जाता है, क्योंकि ये इसलिए दिए कि SENTENCES के काइंड्स में हम लोग देखेंगे SENTENCES पैटर्न को, और SENTENCES पैटर्न में सिंपल, कंपाउंड और कॉम्प्लेक्स समझने के लिए आपको ये फॉर्म समझना पड़ेगा, है ना। आपसे कभी-कभी पूछा जाएगा कि ऐसा कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बताइए जिसमें तीन ही शब्द हो, तीन ही शब्द हो, ठीक है ना। तो तीन शब्द का कॉम्प्लेक्स सेंटेंस आप सोच नहीं सकते हैं, सिंपल बनेगा ही नहीं, सोचिएगा कॉम्प्लेक्स कैसे हो जाएगा, और तीन ही शब्द हो, ठीक है ना। तो इसके लिए हम क्या इस्तेमाल करते हैं, डू एंड डाई, करो और मरो, या डू और डाई, तीन शब्द है ना। तो शुरू में अगर कितना भी छोटा वाक्य का नहीं हो जाए, अगर आपसे पूछा जाए कि कौन सा वाक्य का पैटर्न या भेद इस्तेमाल करके आप छोटा से छोटा वाक्य बना सकते हैं, तो इंपेरेटिव सेंटेंस है। आप असर्टिव का प्रयोग करके, इंट्रोगेटिव का प्रयोग करके, ऑप्टेटिव का प्रयोग करके छोटा से छोटा वाक्य नहीं बना सकते।
समझ, समझ में आ रही है ना? क्योंकि किसी न किसी वाक्य में आपको क्रिया की जरूरत होगी, क्रिया नहीं रहेगा तो वाक्य नहीं है। ये अकेले VERB जैसे लगा तो सब्जेक्ट यानी ऑटोमेटिक आपका वो सेंटेंस क्रिएट हो जाता है, है ना। Sing, go, write, come, come use करते हैं, रन, तो जो भी इस्तेमाल करते हैं सिंगल सिंगल VERB रहता है और क्या बन जाता है, वाक्य का रूप ले लेता है। ठीक है, तो हमको उम्मीद है कि आपको इंपेरेटिव SENTENCES के जितने भी भाव थे आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। आ गया? हमने अभी तक SENTENCES में क्या-क्या पूरा किया, असर्टिव SENTENCES क्या होता है समझ गए, इंटरोगेटिव SENTENCES को कितने तरह से इस्तेमाल किया जाता है ये भी समझ गए, इंपेरेटिव SENTENCES क्या होता है, कितने इसके भेद है ये भी समझ गए। इसका मतलब है कि इसके आधार पर इसका जो question tags बनेगा अब हम समझ सकते हैं, है ना। इसके बाद दो पार्ट बाकी रहेगा, ऑप्टेटिव और एक्सक्लेमेटरी। ठीक है, इसको यही तक रखते हैं। question tags में मुख्यतः कितने रूल्स थे बताइए तो कोई भी। सामान्यतः question tags के मात्र दो ही रूल है। हम किसी भी वाक्य का जो question tags बनाते हैं उसमें क्या देखते हैं, क्वेश्चन टैग जिसमें हम लगाते हैं वहां पर एक पार्ट होता है, वाक्य का एक भाग होता है और उसके आगे हमको टैग लगाना पड़ता है। ठीक है ना। तो उस टैग्स को लगाने के लिए मात्र दो ही नियम है। यदि आपका मुख्य वाक्य, यदि आपका मुख्य वाक्य पॉजिटिव हो तो टैग क्या हो जाएगा, निगेटिव हो जाएगा। यदि वाक्य का मुख्य भाग निगेटिव हो तो टैग क्या होगा, पॉजिटिव होगा। ध्यान रखना है कि पार्ट के उसके वाक्य के फॉर्म पर चलता है, निगेटिव है तो पॉजिटिव, पॉजिटिव है तो निगेटिव। ठीक है, तो इसको हम आगे देखते हैं कि अब इंपेरेटिव SENTENCES को हम कैसे हल करेंगे। तो आज का हमारा टॉपिक्स है कि question tags तो बनाएंगे, नॉर्मल SENTENCES को बना चुके हैं, इंपेरेटिव SENTENCES के question tags कैसे बनेंगे। तो पहला रूल देखिए लिखा हुआ है, we use will you and won't you as question tag for imperative sentences. Imperative sentences के लिए कौन-कौन से आएंगे सब्जेक्ट फॉर्म और एनोमेलस किसका प्रयोग करेंगे, वॉन्ट यू और विल यू का। तो वॉन्ट यू कहां लगेगा, जब आपका मैन पार्ट पॉजिटिव होगा। विल यू कहां लगेगा, जब मैन पार्ट आपका निगेटिव होगा। क्लियर है? यहां पर देखिए ओपन द बॉक्स, ये पॉजिटिव है तो इसलिए क्या लगेगा, वॉन्ट यू। डोंट अब्यूज क्या लग जाएगा, विल यू। उसी तरह से देखिए यहां से स्विच ऑन द फैन क्या लगेगा, won't you. Don't make a noise in the class, will you. Please come with me, won't you. Kindly help me, अब यहाँ पर देखिए नेक्स्ट रूल्स आ रहा है। यहाँ क्या कहता है? If imperative sentences declare the sense of disappointment we use can you और कांट you. अगर इंपेरेटिव SENTENCES से ऐसा तथ्य आ रहा है जो आपको निराश कर दे, आपको दुखी कर दे, आपको डांट फटकार लग जाए, ठीक है ना, तो वैसे SENTENCES के लिए हम कैन यू और कांट यू का प्रयोग करते हैं। देखिए यहाँ पर यूज योर ओन मोबाइल, आपने मेरा मोबाइल मांगा कि सर अपना मोबाइल यूज करने दीजिए, हमने बोला यूज योर ओन मोबाइल, क्या यूज करेंगे? कांट यू। शट अप, क्या यूज करेंगे? Can't you. Don't talk, यहाँ टू लगाइए, टॉक के बाद टू प्रीपोजिशंस लगता है, ठीक है। Don't talk to me, with भी लगता है, लेकिन यहाँ पर टू ही आपका सूट करेगा। क्या लगेगा यहाँ पर? Can you. Don't abuse anyone, can you. Clear है? अब यहाँ पर देखिए लेट का प्रयोग अगर आता है तो लेट का question tags कैसे बनाएँगे? लेट से स्टार्ट होने वाले दो वाक्य, पहला है लेट प्लस अस, जिससे प्रपोजल का बोध होता है, ठीक है ना, तो प्रपोजल वाले में हम शैल वी का प्रयोग करेंगे, और नॉर्मल लेट मी जिसमें परमिशन का बोध होता था उसमें क्या लगाएँगे? विल यू लगाएँगे। कोई भी इसमें अलग से आपको सब्जेक्ट जोड़ने की जरूरत नहीं है। जैसे let us dance, shall we, let me go now, let him speak, क्या लगेगा? लेट दे कम इन। समझ में आ रही है? आगे देखिए यहाँ से, अब आपका होमवर्क था जिसमें अब आपको अनुवाद बनाने दिए थे, ठीक है। अब अनुवाद आप हिंदी में बोलेंगे, हम उसका अंग्रेजी करते चले जाते हैं। एक बार फिर से एक ही बच्चे बोलेंगे। सोनू तुम बोलो, सोनू बोलो, क्या है? वर्ग में हल्ला मत करो, don't make a noise in the class, बोलते जाओ। फूल मत तोड़ो, don't pluck the flowers, labour hard to get success in the life, help one another. अब यहाँ पर समझने वाली बात है कि यहाँ पर एक दूसरे का अंग्रेजी ईच अदर भी होता है, वन अनदर भी होता है, तो आखिर क्या अंतर था कि हमने वन अनदर लगाया? जब हम दो के बीच में, जैसे राम और मोहन को एक दूसरे की सहायता करनी चाहिए, तो Ram and Mohan should help each other वहाँ लगेगा, क्योंकि फिक्स्ड है कि राम और मोहन सिर्फ है। लेकिन अगर हम छात्र के बीच में बोल रहे हैं, वहाँ पर हम परस्पर हेल्प या किसी चीज का प्रयोग कर रहे हैं, तो वहाँ पर वन अनदर लगेगा। यहाँ पर तुम लोग समूह में हो तो क्या लगाएँगे? वन अनदर का प्रयोग करेंगे। क्लियर है? अब आगे है तो give good knowledge to the children.
Don't oppress the beggar, let me become an ideal teacher. Now let me read, let me listen to the news, listen to the news, ध्यान रखना लिसन के साथ टू प्रीपोजिशन लगाएँगे। आगे let me use the mobile for a while, थोड़ी देर के लिए या थोड़ी देर, ठीक है। आगे डोंट वैक्स मी नाउ, या टीज भी लगा सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे, लेट मी स्पीक समथिंग, चोरों को चोरी करने दीजिए या दो, let the thieves steal, to नहीं लगेगा, ध्यान रखना, ठीक है। एडमायर द गुड पीपल, अच्छे लोगों की प्रशंसा कीजिए या करें, ठीक है। Let me take my meal या let me have my meal. अब जो आपका फाइव ट्रांसलेशन है, आप मौखिक बोलिए, हम उसका करेक्शन कर देते हैं। फाइव ट्रांसलेशन है, अब इसमें से कोई गर्ल्स में बोलेंगे। चलो सपना यू स्पीक।
मन से पढ़ो नहीं तो घर जाओ।
अब देखिए यहाँ पर ये थोड़ा सा कनेक्टर जुड़ा हुआ है, मन से पढ़ो नहीं तो घर जाओ। पिछले क्लास में बता चुके थे कि इंपेरेटिव SENTENCES को कनेक्टर से जोड़ सकते हैं। Read attentively otherwise go home, ठीक है। आगे
मुझे भी देश की सेवा करने दीजिए।
Let me also serve the country, let me also, अब ऑल्सो में भी कंफ्यूजन आएगा कि ऑल्सो रखेंगे कहां, देखना है कि भी का प्रयोग लगा कहां है, है ना। भी का प्रयोग किसके बाद लगा हुआ है, मी के बाद लगा हुआ है। Let me also serve the country, नहीं, फिर अलग। जब स्ट्रक्चर को चलेंगे एक एक शब्द को बैलेंस से रखेंगे, ठीक है। कैरी ऑन,
इस पॉकेट मार को मुझे भी पीटने दीजिए।
है ना। Let me beat this pickpocket, मुझे भी है ना, let me also beat this pickpocket. Next, Go to the hell,
नरक में जाओ। बड़ों की सम्मान करने दीजिए।
है ना। Let me respect the elders, एक ही, let me respect the elders. आगे हो गया। तो हमको उम्मीद है कि इंपेरेटिव SENTENCES को आप अच्छी तरह से समझ गए। अब आप SENTENCES को किसी के सामने एक्सप्रेस कर सकते हैं। आपको असर्टिव SENTENCES आता है और असर्टिव SENTENCES का जो दो भाग, दो भाग है, अफर्मेटिव और निगेटिव, आप अच्छी तरह से उसका प्रयोग कर सकते हैं। इंट्रोगेटिव के जो चार फॉर्म है उनको नॉर्मल और एडवांस दोनों में प्रयोग कर सकते हैं, और इंपेरेटिव SENTENCES के जितने भी पार्ट थे उसका भी प्रयोग कर सकते हैं। अब बचा क्या क्या, ऑप्टेटिव SENTENCES, इच्छा सूचक वाक्य। अभी जनवरी का माह है, इसमें हम ग्रीटिंग शब्द ज्यादा इस्तेमाल करते हैं, तो ऑप्टेटिव SENTENCES आपके लिए बहुत ही मायने रखेगा। और जब हम कोई चीज आश्चर्य होकर के, विस्मय होकर के खुशी से या दुख से, शोक से आश्चर्य दिखाते हुए कोई भी इस्तेमाल करेंगे फिर आ जाएगा एक्सक्लेमेटरी SENTENCES. ठीक है, जब ये पांचों फॉर्म पढ़ लेंगे तब हमको पढ़ना पड़ेगा SENTENCES पैटर्न का भाग, जिसमें हम लोग सीखेंगे सिंपल SENTENCES, कंपाउंड SENTENCES और कॉम्प्लेक्स SENTENCES. लेकिन उसके लिए आपको और चीज पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, नॉर्मल हम यही पांच तक पढ़ेंगे सिंपल फॉर्म के रूप में। ठीक है, तो ये था आपका SENTENCES का हाफ भाग। ठीक है, आधा भाग आपने पढ़ लिया। ऑप्टेटिव SENTENCES, SENTENCES का कैमा भाग है, चौथा भाग है। तो आप लोगों को assertive sentences, interrogative sentences, imperative sentences समझ में आ गया पूरा? भूलना भी है कभी तो क्या हम पीछे वाले भाग से पूछेंगे तो आप लोग जवाब दे सकते हैं? ठीक है ना। आप लोगों का सेशन जो ऑनलाइन ग्रुप बना हुआ है व्हाट्सएप पर, तो आज से एक टास्क बढ़ रहा है। पहला टास्क क्या है कि जो भी हम बुक पढ़ाएंगे, जहां तक पढ़ाएंगे, ऊपर से लेकर वहां तक आपको ऑडियो रिकॉर्ड करके हमारे व्हाट्सएप पर आपको भेजना है। क्योंकि अच्छी अंग्रेजी सिर्फ सीखने से नहीं होगी, अच्छी अंग्रेजी आपको लिखने भी आनी चाहिए, अच्छी अंग्रेजी आपको बोलने भी आनी चाहिए। ठीक है ना। और बहुत ऐसे बच्चे हैं जो किताब नहीं पढ़ पाते हैं और टीचर के पास उतना समय नहीं रहता है कि आपको पढ़ने का कोई यंत्र, यंत्र दे, दे सके या मंत्र दे सके। ठीक है ना। पढ़ने का काम आपको करना पड़ेगा और बोलने का भी काम आपको करना पड़ेगा। तो आपको प्रतिदिन एक निबंध अपने पावर से लिखना है। यदि आप लुसेंट का एसेज एंड लेटर्स परचेज करते हैं तो उसमें खासियत क्या है कि जो भी एसेज पढ़ते हैं उसका हिंदी इंग्लिश दोनों दिया हुआ है। दूसरी खासियत उस किताब की है कि उस किताब में सारे शब्द, डिफिकल्ट शब्द को आगे बढ़िया से लिखा हुआ है। आप जो भी चैप्टर पढ़ते हैं, हमारा फोकस पहला क्या है, SENTENCES का। अगर हम टाइम को बर्बाद करके आपको शब्द के पीछे अभी भगाएंगे तो SENTENCES फिर आप ठीक से सीख नहीं पाएंगे। हमको वाक्य चाहिए और वाक्य में जितना शब्द लगेगा उस, उसको ढूंढना है अभी। ठीक है ना। तो उसमें जो भी एसेज आप लिखेंगे उस एसेज को ऑडियो करके आपको व्हाट्सएप पर सेंड करना है। ठीक है, इससे हमको समझ में आएगा कि किस बच्चे को पढ़ने आता है और किस बच्चे को नहीं आता है। तो मेरा टास्क इस हफ्ते का पता है ना क्या क्या है? आपको डिसिप्लिन और स्टूडेंट्स लाइफ और games and sports, ये तीनों कंप्लीट करना है। यदि आप अपने आप को समझते हैं कि हम इंटेलिजेंट हैं तो निबंध आपको ही कमांड करना है। आपने जो भी लिखा उसको अगर याद करके सुना देते हैं तो और बेटर होगा, लेकिन वो मेथड जो होगा वो स्पीच के रूप में होगा। स्पीच में आपको एड्रेसिंग वर्ड उसमें सेट करना पड़ेगा। सीधा नहीं कि ऐसे लिख दिए, गाय पर लेख लिखना है तो सीधा the cow is a four footed animal और बोलना चालू कर दिए, तो एसे के रूप में लिखेंगे एसे, लेकिन उसको डिलिबरेट हम किस रूप में करेंगे, भाषण के रूप में करेंगे कि आज हम अगर गाय पर लेख ही लिख रहे हैं तो गाय पर लेख कैसे बोलना है, आपको एड्रेसिंग करते हुए, अगर टीचर हैं, जैसे हम अकेले हैं, आप वहाँ पर हमको एड्रेस कर रहे हैं, कर रहे हैं तो रेस्पेक्टेड सर काफी है। हो सकता है कि उस बीच कोई अधिकारी आ जाए, कोई प्रिंसिपल सर आ जाए या और शिक्षक हैं, तो रेस्पेक्टेड सर के जगह क्या बोलना है आपको, रेस्पेक्टेड सर्स। अगर आपको पता नहीं है कि ये हमारे ऑफिसर्स हैं, ठीक है ना, तो रेस्पेक्टेड सर्स। अगर आप हेड सर को पहचानते हैं, अपने प्रिंसिपल को जानते हैं, तो वहाँ पर तब आपको दो वर्ड चाहिए इसका, एक रेस्पेक्टेड एक ऑनरेबल। तो वहाँ पर दोनों शब्द पहले क्या करेंगे, तब जो आपसे उच्च है उनको पहले एड्रेस करेंगे, है ना, रेस्पेक्टेड प्रिंसिपल सर, अब ऑनरेबल वहाँ पर लगा सकता है या वहाँ से कॉमा लगा के हम निकल सकते हैं, respected principal sir and our class teacher. अब वहाँ से उसको एड्रेसिंग करते हुए गुड मॉर्निंग या जो भी कुछ बोलेंगे। अब उसके नीचे वहाँ से लिखाएँगे, आप अपना SENTENCES को सेट करेंगे कि आज हम भाग्यशाली हैं कि मुझे कुछ बोलने का मौका मिला या इस विषय पर मिला, ठीक है ना, मैं आज इस विषय पर कुछ बोलने जा रहा हूँ, ठीक है। और उसको सुंदर बनाने के लिए आपके पास जितने भी शक्ति हैं, जैसे आप उसमें बीच में पोएम को सेट कर सकते हैं, दोहा को सेट कर सकते हैं, कविता को सेट कर सकते हैं, ये आपके ऊपर, चूँकि सिर्फ रट लेने से, हम पहले बता रहे हैं, रटने के लिए सिर्फ आपको इसलिए अभी थोड़ा सा, थोड़ा सा रटना है, आपको समझना अधिक है। क्या समझ में आ रही है? समझना अधिक है। आप बेटर कैसे कर सकते हैं और अपना बेटर, हम किसी एक चीज को, टॉपिक को बढ़िया से लिख के आपको रोज दे देंगे तो एक समय भी मेरा बर्बाद होगा। हमारे पास समय भी बहुत कम होता है, आपके पास भी अब समय कम, कम है, आपने साल भर व्यर्थ कर चुका है। अब आप टेंथ क्लास में जाएँगे, फिर यहाँ से आगे जाएँगे, तो बिहार सरकार वाले छात्र को दूसरे कक्षा के लोग, खास करके सीबीएसई छात्र, समझते हैं कि इस बच्चे को कुछ नहीं आती, सीधा एक लाइन। आपने कभी नहीं पूछा कि सर आप क्यों इतने तत्पर रहते हैं। मेरा एक ही लक्ष्य है, हम हमेशा साबित करना चाहते हैं कि बिहार सरकार बच्चे को इतनी आती है कि सीबीएसई वाले किसी को नहीं आती है, है ना। उनको अगर पूछेंगे 43 क्या होता है तो बोले क्या बोले, और आपको 43 भी आता है और 43 भी आता है। अब कौन सीनियर है ये बताइए पहले। उनको सिर्फ 43 ही आती है, अगर उनको याद करवा दिया है कि हु वाज राम, उसमें लिखा हुआ है Ram was the son of Dasharatha, तो उसको वही चीज आता है। लेकिन आपको पूछा जाएगा कि Ram is the incarnation of God, ठीक है ना, राम भगवान के अवतार थे, and he was also the son of Dasharatha, ये भी यूज कर सकते हैं, क्योंकि आप यहाँ पर सेंस अप्लाई करते हैं, वहाँ पर सेंस नहीं। हमको पढ़ाई के मतलब को समझना है, ना कि रट रट के उसको थाक लगाते जाना है, ठीक है ना। तो आज आपके सामने भी हम सेंटेंस को पकड़े हैं, जिसमें आपको पहले क्लास में is, are, am, was, were, shall, will का प्रयोग सिखाया और उसके बाद हम सेंटेंस चालू किए हैं। और सेंटेंस भी अगर आप पकड़ लिए, समझ लिए, ध्यान रखिए कोई भी सेंटेंस देखिए तो उसको पकड़िए कि किस फॉर्म में आएगा, ये ऑप्टेटिव SENTENCES है, इंटेरोगेटिव है, इंपेरेटिव है, क्या है, उस सेंटेंस को देखिए और समझिए। शब्द में भी क्यों गलती हो रही थी आपकी, आप शब्द को नहीं पहचान पाते हैं, नाउन को नहीं पहचान पाए, एडजेक्टिव को नहीं पहचान पाए, क्रिया में अंतर भेद नहीं कर पाए, इसलिए आपसे गलती होती है, ठीक है ना। तो SENTENCES को हम कंप्लीट करते हैं। पहला टास्क हो गया, जो भी आप व्हाट्सएप पर भेजिएगा उसको पढ़ के ऑडियो के साथ भेजना है, ठीक है। और शुद्धता, आपका प्रश्न सूचक भी छूट रहा है तो आप गलती कर रहे हैं, कटकुट कर रहे हैं तो गलती कर रहे हैं, क्योंकि आप घर में फ्री हैं, आप देख देख के लिखने का आदेश दिया है कि देख के लिखिए, कोई दिक्कत नहीं, पूछ के भी लिखिए, उसको शोध करके लिखिए, ऐसा लिखिए कि लगे कि आप किसी से भी बेटर लिख सकते हैं। बस ये ध्यान रखें, अपने आप को हमेशा कोशिश कीजिए कि आप सबसे बेस्ट हैं। आप जहाँ भी हैं, जिस जगह पर हैं, यहाँ पर कोई भी भेद नहीं है, आप अपने स्थान पर सबसे बेस्ट हैं, ठीक है ना। क्योंकि बेस्ट सिर्फ उम्र से नहीं है ना, और किसी के पोजीशन से नहीं, आपके ज्ञान के पावर से है। आप में कितना ज्ञान है, हम आपके ज्ञान को बढ़ाने के लिए आपको हम इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का साधन दिए हैं कि आप कितना बेटर अपने आप को सिद्ध साबित कर सकते हैं। जब आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आ जाएगा तो रजिस्ट्रेशन नंबर को आप बिहार करियर पोर्टल से जोड़ करके आप जो भी इच्छा रखें, और प्रतिदिन सबको बोले हैं कि कम से कम जो लक्ष्य आपको रखे हैं कॉपी में रोज उसको देखिए कि हमको भविष्य में दस साल के बाद हमको कहाँ देखना आप अपने आप को चाहते हैं। आपने जो लक्ष्य लिखा है उस लक्ष्य को प्रतिदिन देखिए, प्रतिदिन उस पर विचार कीजिए, क्योंकि जैसा आप सोचते हैं वैसा ही सोच बनता है। और आपको दस साल का समय भी है, सात से दस साल का समय है। आप जब छह सात साल पूरा कीजिएगा, पूछिएगा क्या बना, बनने के लिए किसी से पूछना नहीं पड़ता, बनने के लिए अपने मन से पूछिएगा आपको क्या अच्छा लगता है, और उसके आधार पर जो आपने तय किया है स्टिक हो जाइए। और इच्छा नहीं करना है, क्या करना है, इरादा। और इरादा बदलना नहीं है, उसमें कोई रिलेशन नहीं, कोई दोस्ती नहीं। हमको अगर डॉक्टर बनना है तो बनना है, आईएएस बनना है तो बनना है, लेक्चरर बनना है तो बनना है, है ना। उसमें कोई भी बाधा आएगी किसी का बाधा हम नहीं सुनेंगे।
समझ रहे हैं ना? और आपको पढ़ने से कोई रोके तो समझ लीजिए कि वो आपका शत्रु है। यहाँ तक कि हमारे पुराणों में माता पिता को भी शत्रु मान लिया है। माता शत्रु, पिता वैरी, येन बालो न पाठित। दिया गया है ना? वह माता पिता शत्रु के समान है। दूसरा तो आपका दूर का ही है। माता पिता से कोई बड़ा होता है, लेकिन उसको भी शत्रु माना है। ऐसे माता पिता शत्रु के समान है जो बच्चे को शिक्षा नहीं देते हैं, उनको पढ़ाते नहीं है। ठीक है ना? और जो पढ़ने में आपको मदद कर रहे हैं, वो आपका दुश्मन भी है तो आपका दोस्त है। पढ़ने में कभी भी घमंड नहीं होनी चाहिए। पढ़ने में आप अपने आप को हमेशा छोटा बना के रखिए। समझ रहे हैं ना? चूँकि चूँकि आपको अभी लेना है और लेने वाला हमेशा झुका हुआ रहता है। लेने वाले को हॉट नहीं होना है, उग्र नहीं होना है। लेने वाले को हमेशा विनम्र होना इसीलिए पुराण में और कहा गया है, विद्या ददाति विनयम विनयम ददाति पात्रताम। यानी विद्या किससे आती है? विनय से आती है। अगर आपका विनय खो गया तो विद्या किसी सूरत पर नहीं आ सकती है। विद्या रावण को भी था, ठीक है ना? लेकिन उनके पास विनय नहीं था। तो विद्या का सदुपयोग किया, दुरुपयोग किया? दुरुपयोग। विद्या आ जाएगा, लेकिन आप उस विद्या का क्या करेंगे? दुरुपयोग करेंगे, ठीक है ना? तो आज हम लोग आगे बढ़ते हैं। आज का टॉपिक देखते हैं क्या है। ऑप्टेटिव SENTENCES. तो चलिए देखते हैं डेफिनेशन क्या है लिखा हुआ। Sentences which are used to express the strong desire, wish, blessing, curse are called the optative sentences. ऐसे वाक्य जिनसे इच्छा का बोध हो, मनोकामना का बोध हो, अभिशाप का बोध हो, आशीर्वाद का बोध हो, ठीक है ना? उसके लिए हम किस तरह के वाक्य का इस्तेमाल करते हैं? इच्छा सूचक वाक्य का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है ना? अब आगे देखते हैं कि इसकी फॉर्मेट क्या होगी, बनावट क्या होगी। बनावट रहेगा कि इसके पहले मे लगाना है और सब्जेक्ट रखना। अगर क्रिया होगा तो VERB वन आएगा, ठीक है, और ऑब्जेक्ट आएगा। यहाँ पर चिन्ह किसका आएगा? विस्मयादिबोधक चिन्ह, नॉट ऑफ एक्सक्लेमेशन इसको बोलते हैं इंग्लिश में। आगे है, अगर नाउन एडजेक्टिव आएगा तो सब्जेक्ट के बाद बी का प्रयोग करेंगे और मे वैसे ही रहेगा। क्लियर है? नाउन एडजेक्टिव ध्यान रखना है। अब यहाँ से देखते हैं महान बनो, तो महान सब एडजेक्टिव है तो ये वाला स्ट्रक्चर लगेगा, और जिसमें सब्जेक्ट नहीं है यू आपको मान के चलना है। महान बनो किसको बोलना है? जिसको हम सामने वाला होगा उसको हम बोल रहे हैं। तो वहाँ पर क्या हो गया? आप, तुम, ठीक है ना? तो क्या हो गया? मे यू बी ग्रेट, आपकी उन्नति हो। उन्नति होना क्रिया है, तो ये वाला स्ट्रक्चर लगेगा, may you progress, may you develop, may you get progress, ये इस्तेमाल कर सकते हैं। आपकी उम्र लंबी हो, उम्र लंबी होना भी क्रिया है, मे यू लिव लॉन्ग। भगवान उसे एक पुत्र दे, may God issue her a son. यहां पर देखिए ध्यान रखिए, अगर सब्जेक्ट दिया हुआ है, भगवान का बोध हो रहा है, भगवान सब्जेक्ट है यहां पर, may God issue her a son. अगर यहां पर किसी पुरुष जाति को बोध करा रहा है तो क्या हो जाएगा यहां पर, हिम। ठीक है, नया साल मुबारक हो। अब यहां से ध्यान देना है, जब हम किसी को मुबारक शब्द लगा के बोलते हैं तो मुबारक शब्द में जैसे नया साल मुबारक हो तो हैप्पी न्यू ईयर बोल देते हैं, लेकिन वाक्य का दृष्टिकोण अलग कहता है। जब आप उसको शुद्धतम रूप देंगे तो यहां पर आई विश का प्रयोग करेंगे, ठीक है ना। विश, नया साल मुबारक हो, I wish you a happy new year, ठीक है। उसी तरह से जन्मदिन मुबारक हो, I wish you a happy birthday. इसको और स्टैंडर्ड करने के लिए, एम्फेटिक करने के लिए क्या लगा सकते हैं, I wish you a very happy new year, very happy birthday. Clear है। उसी तरह से आपका दिन शुभ हो, फिर यहां पर हैव ए नाइस डे, ठीक है, चूंकि यहां क्रिया है तो चल जाएगा, लेकिन जब क्रिया है तो इसके पैटर्न पर चलेंगे तो यह हो जाएगा may you have a nice day, may you have a nice day. लेकिन इसको हम इस पैटर्न पर बना सकते हैं, I wish you a nice day, I wish you, ठीक है ना, आप बोल सकते हैं, लेकिन हैव ए नाइस डे ज्यादा चलता है, इसका प्रयोग आप कर सकते हैं। देखिए यहां पर उसी तरह से किसी को गाली देते हैं, श्राप देते हैं, तब यहां से प्रयोग आएगा। जैसे चूल्हे में जाओ, may, may you go to the hell. उसी तरह से किसी को काना होने का श्राप देते हैं, वह काना हो जाए, may he be a one eyed man. ध्यान रखिएगा, ये ओ जो है वोवेल है, लेकिन उसका उच्चारण योरोलोवो मतलब व्यंजन के रूप में हो रहा है, इसलिए अ लगेगा। वह लूला हो जाए मतलब हैंडीकैप, अपाहिज, may he be handicapped. Clear है? तो हमको उम्मीद है कि ऑप्टेटिव सेंटेंस आप पहचान सकते हैं। क्लियर है? तो हमको उम्मीद है कि आपको अब लगभग फॉर्म समझ में आ रहा होगा।